Hello friends, welcome to my YouTube channel GK point 7। Friends, आज हम आपसे भारत के प्रधानमंत्री से रिलेटेड सभी प्रश्न के बारे में बात करेंगे, तो वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक देखिएगा। और अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारा हर वीडियो आप तक पहुंच सके। तो हमारा टॉपिक आज का है भारत के प्रधानमंत्री। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, भारत के प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? तो right answer Pandit Jawaharlal Nehru. Question number two, Bharat के कार्यवाहक प्रधानमंत्री कौन थे? तो right answer Gulzari Lal Nanda. Option number B is right answer. Question number three, भारतीय प्रधानमंत्री में सबसे लंबे कार्यकाल वाले प्रधानमंत्री कौन हैं? तो option C is right answer, Pandit Jawaharlal Nehru, जो कि सबसे लंबे कार्यकाल वाले प्रधानमंत्री हैं। भारत की प्रथम महिला प्रधानमंत्री कौन है? तो Shrimati Indira Gandhi. Right answer A. Question number five, Bangladesh को स्वतंत्र देश किस प्रधानमंत्री के प्रयास से बनाया गया? तो right answer Indira Gandhi. Right answer Indira Gandhi. Indira Gandhi के प्रयास से या इंदिरा गांधी के कार्यकाल में बांग्लादेश को स्वतंत्र देश घोषित किया गया। क्वेश्चन नंबर सिक्स, लोकसभा में कभी न उपस्थित होने वाले प्रधानमंत्री कौन हैं? तो इनका right answer D Chaudhary Charan Singh, जो कि कभी भी लोकसभा में उपस्थित नहीं हुए थे। क्वेश्चन नंबर सेवन, अविश्वास प्रस्ताव के द्वारा किस प्रधानमंत्री को हटाया गया? तो right answer A Vishwanath Pratap Singh. Question number eight, किसी का एक कार्यकाल में सबसे कम समय तक रहने वाले प्रधानमंत्री कौन हैं? तो राइट आंसर अटल बिहारी वाजपेयी। अटल बिहारी वाजपेयी जो कि सबसे कम समय तक रहने वाले प्रधानमंत्री। कितने समय तक अगर पूछा जाए तो आप क्या बताएंगे? तेरह वर्ष, तेरह दिन, सॉरी तेरह दिन तक ये प्रधानमंत्री के पद पर थे। क्वेश्चन नंबर नाइन, अब तक सभी प्रधानमंत्रियों में नेहरू जी का सबसे लंबा कार्यकाल कितने दिन का था? जो कि नेहरू जी ही थे जो सबसे लंबे समय तक प्रधानमंत्री के पद पर थे। तो कितने वर्ष थे? राइट आंसर हो जाएगा सोलह वर्ष नौ माह और बारह दिन, सबसे लंबा कार्यकाल। कितने प्रधानमंत्री की मृत्यु उनके पद पर हुई? तो कुल मिला के तीन प्रधानमंत्री थे। इन तीनों का अगर नाम पूछा जाए तो नाम होगा पंडित जवाहरलाल नेहरू, लाल बहादुर शास्त्री और श्रीमती इंदिरा गांधी।
Very very important question for you. Question number eleven, Lal Bahadur Shastri की मृत्यु किस देश में हुई? ये सबसे डेंजरस क्वेश्चन है आपके लिए। तो इसका राइट आंसर उज्बेकिस्तान। उज्बेकिस्तान में अगर पूछा जाए किस जगह पे, तो ताशकंद इलाके में। और अगर पूछा जाए कि किस पार्टी से बिलोंग करते हैं तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से। और एक क्वेश्चन इनके ऊपर और बनता है कि इन्हें किस रत्न से सम्मानित किया गया, तो भारत रत्न से इन्हें सम्मानित किया गया। और इनकी मृत्यु अगर पूछा जाए कब हुई, तो ग्यारह जनवरी और उन्नीस सौ छाछठ, उन्नीस सौ छाछठ में इनकी मृत्यु हुई। कहाँ हुई? Tashkent, Uzbekistan. Question number twelve, discovery of India के राइटर कौन है? तो डिस्कवरी ऑफ इंडिया के राइटर इनमें से कोई नहीं है, पंडित जवाहरलाल नेहरू। Pandit Jawaharlal Nehru discovery of India के राइटर हैं। सबसे कम उम्र में प्रधानमंत्री बनने वाले व्यक्ति कौन है? Very very important for exams. Rajiv Gandhi, जो कि सबसे कम उम्र के प्रधानमंत्री थे। अगर पूछा जाए कितने वर्ष की आयु में प्रधानमंत्री के पद पर नियुक्त हुए, तो राइट आंसर इसका होगा चालीस वर्ष। चालीस वर्ष की उम्र में ये प्रधानमंत्री बने थे। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, सबसे अधिक उम्र वाले प्रधानमंत्री अगर पूछा जाए तो कौन थे? तो सबसे लंबे उम्र के जो प्रधानमंत्री थे वो थे मोरारजी देसाई। मोरारजी देसाई सबसे अधिक उम्र के प्रधानमंत्री थे। अगर पूछा जाए कि कितने वर्ष के उम्र में ये प्रधानमंत्री बने, तो इसका राइट आंसर 81 ईयर, 81, इक्यासी वर्ष की आयु में ये प्रधानमंत्री बने। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, प्रधानमंत्री के पद से त्याग पत्र देने वाले व्यक्ति कौन है? तो इसका राइट आंसर मोरारजी देसाई। मोरारजी देसाई प्रधानमंत्री के पद से त्याग पत्र देने वाले व्यक्ति हैं। Right answer C. Question number sixteen, प्रधानमंत्री के लिए न्यूनतम व अधिकतम उम्र कितनी होनी चाहिए? तो इसका कोई सीमा नहीं है, संविधान में इसका कोई उल्लेख नहीं है। लेकिन अगर जो व्यक्ति प्रधानमंत्री के पद पर नियुक्त होता है, अगर वह लोकसभा से है, अगर वह लोकसभा से है तो उसकी न्यूनतम आयु पच्चीस वर्ष होनी चाहिए, और अगर वह राज्यसभा से है तो उसकी न्यूनतम आयु तीस वर्ष होनी चाहिए। तो इसका राइट आंसर डी, पच्चीस या तीस वर्ष। क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन, संविधान के किस अनुच्छेद में प्रधानमंत्री के पद का उल्लेख है? सेवेंटी फाइव, आर्टिकल सेवेंटी फाइव में प्रधानमंत्री के पद का उल्लेख है।
नीति आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? तो ये क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। नीति आयोग का अध्यक्ष भारत का प्रधानमंत्री होता है। तो वर्तमान में नीति आयोग का अध्यक्ष अगर पूछा जाए तो नरेंद्र मोदी जी हैं। कौन? नरेंद्र मोदी इस समय नीति आयोग के अध्यक्ष हैं। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा लिखी गई पुस्तक कौन सी है? ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट और करंट में ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो एग्जाम वॉरियर, सोशल हारमोनी, साक्षी भाव, ये तीनों जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा लिखी गई हैं। तीनों किताब प्रधानमंत्री के द्वारा लिखी गई हैं। Bharat ke pradhanmantri ka betan कितना होता है? तो भारत का जो प्रधानमंत्री होता है उसका वेतन एक लाख साठ हज़ार होता है, जिसमें से रोज़ का भत्ता दो हज़ार यानी महीने का बासठ हज़ार और पचास हज़ार रुपये बेसिक सैलरी, निर्वाचन क्षेत्र भत्ता पैंतालीस हज़ार, एक लाख साठ हज़ार रुपये भारत का प्रधानमंत्री वेतन पाता है। और क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, वर्तमान में भारत के प्रधानमंत्री कौन हैं? ये क्वेश्चन आपके लिए, कमेंट फास्ट, यानी आपको कमेंट करना है कि भारत का प्रधानमंत्री कौन है। Thank you so much for watching video. Friends, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।